Arizona screen recorder. Record button.
नमस्ते recording club, मैं आरसी संदीप हाजिर हूँ आज the story of recording club part 187 लेकर के। और आज 25 मार्च 2022 शुक्रवार तो है ही, और शुक्रवार के दिन तो स्टोरी होनी ही चाहिए कम से कम, और किसी दिन हो या ना हो। जो हमारी पिछली कहानी थी उसको आए हुए ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, इसलिए आप सबको <laughs> याद होगा कि क्या चल रहा है आजकल इन दिनों। और अगर recording club में जुड़े हुए हैं तो वैसे भी आपको मालूम होगा कि कुछ चलाने की ज़रूरत ही नहीं है, बहुत कुछ तो वैसे ही अपने आप ही चल जाता है। लेकिन सार्वजनिक जीवन में जब काम करना होता है दोस्तों, तो ऐसे और वैसे जैसे शब्दों की कोई जगह नहीं होती है। यही सब परिस्थितियाँ 2018 में भी थी, लेकिन तब जितना जोश, जितना जुनून, जितना उत्साह था, शायद आज उतना नहीं है। आप सब सुन रहे हैं जो उस समय के हालात थे, कहानी 20 मई का कार्यक्रम कैसे हुआ। चार साल हो गए दोस्तों, याद भी नहीं है इतना, और बहुत सारी ऐसी बातें हो सकती थी जो कंप्यूटर से मिल सकती थी, लेकिन वो मैसेजेस भी डिलीट हो गए। खैर, कोई ख़ास बात नहीं है, कवि सम्मेलन होना है ये तय हो गया। आदरणीय गौड़ साहब के संयोजन में, निर्देशन में, नेतृत्व में होना है, ये भी तय हो गया। कार्यक्रम नयन होगा नाम, ये भी ठीक है, उन्होंने सुझाव दिया, वो सारी बातें। अब बात चल रही है कार्यक्रम स्थल को बुक करने की, और जवाहर रंगमंच दोस्तों चूँकि सरकारी है तो उसकी एडवांस बुकिंग चलती है। मतलब उस समय हमको बताया गया कि कई बार तो छः छः महीने की एडवांस बुकिंग भी चलती है। हमें बमुश्किल महीना भर भी नहीं रहा जब हमने उसके लिए प्रयास शुरू किए। तो अब क्या किया जाए? पहली बार गौड़ साहब लेकर के गए, वहाँ पर मेयर साहब भी बैठे हैं और लोग भी बैठे हुए हैं, डिप्टी मेयर भी है, अधिकारी भी हैं। अच्छा रासबिहारी गौड़ सर जो हैं वो जाना माना चेहरा है, नाम है। जिस शहर में वो अजमेर में रहते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त व्यक्ति हैं तो अजमेर में तो आप जानते ही हैं नेताओं से और अधिकारियों से सबसे उठना बैठना भी रहता है, संपर्क भी रहता है। तो उनको इस दिक्कत में नहीं है, उनको ऐसी कोई चिंता नहीं थी कि भाई अनजान है। अच्छा हम लोगों को ज़रूर कि आसानी से कोई इम्पोर्टेंस दे ना दे, तो ये काम गौड़ साहब ने आसान कर दिया। जब वहाँ पर थे हम लोग तो उन्होंने कहा भाई ये जवाहर रंगमंच चाहिए, इस इस तरीके से कार्यक्रम कर रहे हैं। तो मेयर साहब मतलब थोड़ा सा आशंकित नज़र आए गौड़ साहब को। ये हम अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि जो बात गौड़ साहब ने कही उसको देख करके, यानी पता नहीं क्या होगा, कौन सा कार्यक्रम है, कैसे होगा, जो भी है। गौड़ साहब ने कहा सर कोई ख़ास बात नहीं है, आप चिंता मत कीजिए, कार्यक्रम बहुत शानदार होगा। तो उन्होंने कहा नहीं फिर भी कैसे? अरे उन्होंने कहा भाई साहब आप चिंता मत करो, ये आँख से हैं और अपन अकल से हैं, बस इतना ही फ़र्क है इनमें और अपन में, और कोई फ़र्क नहीं है। आप एक बार देखिए तो सही, फिर मज़ा आ जाएगा आपको। तो ये जो बात थी कि ये आँख से हैं और अपन अक्ल से हैं, तो मुझे लगता है कि इस तरह का व्यंग्य एक कवि ही कर सकता है। तो अच्छा, एक बात अब यहाँ से ये उत्पन्न होती है दोस्तों कि आँख वाले तो फिर भी कम हैं या उतने हैं, उतने नहीं हैं। इस समाज में अगर उठा करके देखें हम तो जो आँख वाले हैं, हम लोग जो हैं दृष्टिबाधित, हम तो फिर भी कम हैं, लेकिन अक्ल वाले तो हर जगह पाए जाते हैं, चाहे वो किसी भी बिरादरी में हो। उम्मीद है आप समझ रहे होंगे मेरा इशारा। बहरहाल तो मतलब आप समझिए सरकारी व्यवस्थाएँ कैसी होती हैं, उसका जो बहुत ही भयंकर जो उदाहरण हमें इस इस व्यवस्था से देखने को मिला, इस कार्यक्रम में देखने को मिला। मेयर साहब ने परमिशन दे दी कि साहब इनको जवाहर रंगमंच मिल जाना चाहिए, जो भी उसकी फॉर्मेलिटीज़ हैं, स्टॉक वो आ, क्या बोलते हैं उसका,
Two zero two one one two one six hundred. If share button. If more button.
इसका
Navigation bar back button. Arizona screen recorder. Navigation bar back button.
आ, मतलब उनका स्टोर विस्टोर या जो भी होता है रिकॉर्ड, उनसे बात करनी है अब सारी।
उनसे बातचीत चल रही है, चक्कर काट रहे हैं। मेयर साहब ने अपनी चिट्ठी बना करके दे दी हमको कि ये ले ले जा करके दिखा देना, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। चलो भाई अच्छी बात है। तो वहाँ दे दिया, जमा भी करा दिया। उन्होंने सो एंड सो डेट दे दी हमको, उस डेट को जाना था, उस डेट को भी चले गए। फिर अगली तारीख, मतलब ये जो सरकारी विभागों की जो कार्य प्रणाली है। अच्छा, वो थे नवाब साहब जो इंचार्ज थे इसके स्टोर वगैरह के। वैसे उनका नाम तो नवाब साहब था ही, लेकिन सरकारी कार्यालयों में और नगर निगम जैसे ऑफिसों में हर व्यक्ति अपने आप को नवाब से कम नहीं समझता है। तो एक बार ऐसा हुआ कि हम इंतज़ार कर रहे हैं, बैठे हैं, शाम को स्कूल ख़त्म हुआ, उसके बाद जब हम पहुँचे वहाँ, तो पहुँचने के बाद एक घंटा हो गया, डेढ़ घंटा हो गया, कह रहे भाई आ रहा है लेटर बन के आ रहा है, ये लेटर वहाँ पे आप जवाहर रंगमंच में जो प्रभारी हैं उनको दिखा दोगे तो आपका काम हो जाएगा। चलो भाई, हमने कहा यार हुआ क्या। अच्छा, मैं और भानु उस समय साथ में थे, तो मैंने भानु को भेजा, मैंने कहा देखो ज़रा जा कर के यार अंदर। पता चला भाई साहब गेम खेल रहे हैं कंप्यूटर पे। तो उसने मुझे आके बताया, फिर मैंने जाके थोड़ी बात की, मैंने कहा सर ये क्या तरीका है, हम हम लेटर का इंतज़ार कर, नहीं नहीं वो आगे से स्पष्टीकरण नहीं है। मैंने कहा जब आपको चिट्ठी दे दी मेयर साहब की, और कौन से स्पष्टीकरण की आवश्यकता है। तो फिर हमने कहा ठीक है हम जा रहे हैं वापस मेयर साहब के पास। फिर शायद उनको किसी ने इशारा विशारा किया और उनको समझ में आई कहानी। अगले पाँच मिनट के अंदर कागज़ हमारे हाथ में। अब आप देखिए, ये भरी गर्मी में एक तो टेंपो वेम्पो से आना जाना, कोई ऐसी सुविधा भी नहीं थी गाड़ी वाड़ी की हमारे पास, और कार्यक्रम के लिए जूझ रहे हैं, परेशान हो रहे हैं इधर उधर। अब एक के बाद एक काम ख़त्म हो तो दूसरे को हाथ में लें, यहाँ तो अभी जगह ही नहीं मिल रही है। अच्छा, जवाहर रंगमंच का भी अपना महत्व था दोस्तों, कि कुछ लोग तो क्या है कि जवाहर रंगमंच पर ये कार्यक्रम है ऐसा देख कर के ही खींचे चले आते हैं, क्योंकि शहर के बीचों बीच और जाना माना स्थान, बहुत बड़े बड़े मतलब ख्याति प्राप्त लोगों ने उस मंच को साझा किया हुआ, तो अपने आप में वो एक अजमेर में अच्छा स्थान है, ऑडिटोरियम अच्छा है। तो हमारा ये भी मन था कि भाई इस बहाने भी कुछ लोग सुनने आएंगे। और शुरू से जो उद्देश्य लेकर के चल रहे थे हम, वो ये चल रहे थे कि हमारे लोग प्रस्तुति दें और सुनने वाले, देखने वाले जितने भी लोग हों वो मुख्य धारा के लोग हों, जितने भी हमारे हम साइटेड साथियों को, स्टाफ साथियों को, मित्रों को, इधर उधर जो भी थे उनको हम इनवाइट कर सकते थे, उनको हमने किया।
तो और जो जहाँ बताता हम वो दरवाज़ा खटखटा देते थे कि मतलब
Arizona Sports select 42% progress bar. Selected 1938 41 record up 0853. Navigation bar home button.
कि भाई किसी ने बताया कि वहाँ से हेल्प मिलेगी, किसी ने कहा यार वो हमारे टीम में थे एक साथी सुभाष शर्मा जी, अपने ग्रुप में अभी भी जुड़े हुए हैं, अजमेर में ही हैं, वो भी प्रिंसिपल हैं। तो सुभाष जी ने कहा यार एक पुखराज जी हैं, वो थोड़ा जनप्रतिनिधि टाइप हैं, उनसे मिलते हैं। उनसे मिलने के लिए बहुत कोशिश की, बहुत कोशिश की, आखिरकार उनसे मिलना तो हुआ नहीं और उनसे लगातार सुभाष जी ही फ़ोन पर संपर्क में रहे और उन्होंने ये आश्वासन ज़रूर दे दिया कि हाँ भाई मैं भी कुछ मदद कर दूँगा। तो मेरे ख्याल में दस हज़ार की शायद मदद उनकी तरफ से देने का उन्होंने हमको आश्वासन दिया। लेकिन उनसे मिलने के लिए कभी डी ऑफिस जा रहे हैं, कभी कोई से ऑफिस जा रहे हैं, कभी मतलब उनसे वक्त ले रहे हैं जहाँ वो रहते हैं वहाँ का, लेकिन आखिरकार उनसे मिलना नहीं हुआ। लेकिन उस उस व्यक्ति की एक मतलब बड़ी बात ये रही देखी मैंने कि वो कार्यक्रम में भी आए, पूरे कार्यक्रम में भी बैठे और जो उन्होंने कहा था, जो कमिटमेंट किया था, वो पूरा भी किया। तो ये निश्चित रूप से हमारे सुभाष शर्मा जी के अथक प्रयासों से संभव हो पाया था। तो वही है कि बात आती है ना कि आप नाम लेते हैं तो जो अच्छे काम होंगे उसमें तो नाम लेंगे ही यार। अब कोई ख़राब काम है अगर किसी ने किया है तो उसका नाम लेके हासिल क्या हो जाएगा। और हर कोई अच्छे काम को और अच्छे व्यक्तियों को ही याद रखना चाहता है, नहीं तो ये तो एक पूरी ज़िंदगी एक सफ़र है। इस सफ़र में तो फिर सब कुछ ही अनुभव होते हैं, हर तरह के अनुभव होते हैं, अच्छे भी, बुरे भी, कड़वे भी, मीठे भी, खट्टे भी, तीखे भी। तो इसीलिए उस कार्यक्रम में दोस्तों जो एक अनुभव ऐसा हुआ, अच्छा मैं, मेरी प्रॉब्लम क्या है, मतलब अपने व्यक्तित्व की भी आपको बात बता दूं थोड़ी सी इससे। मुझे ऐसे लोग तो कतई पसंद नहीं आते हैं जो केवल और केवल ज्ञान देने में विश्वास रखते हैं, यानी झूठा ज्ञान। हमारे यहाँ उसको मतलब ज्ञान कहते हैं, आप उसको यूँ भी समझ सकते हो कि भाई ज़बरदस्ती मैं ये करवा दूंगा, डींगे हाँकना, यस एग्जैक्ट वर्ड जो है वो, कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, अपन ऐसा करते हैं, अपन वैसा करते हैं। तो एक ऐसा जो अनुभव हुआ, मेरे बहुत पुराने परिचित यानी जब हम कॉलेज वगैरह में थे तो हमने उनसे टिफ़िन वगैरह भी लिया। स्कूल टाइम में हमने शायद उनको रीडर भी रखा होगा, क्योंकि यहाँ पर जैसे अपन सब रीडर रखते हैं ना, पढ़ते हैं एक दूसरे से, तो रीडर भी रखा। और वो किसी ज़माने में अजमेर में मेरे ब्रदर का भी आना जाना था, तो उससे भी बड़ा अच्छा संपर्क हो गया था उनका। और वो आजकल कोचिंग वोचिंग चलाते हैं, तब भी चला रहे थे, अभी भी चलाते हैं। और आजकल तो आ, मतलब राजनीतिक लोगों से भी काफ़ी उनका संपर्क है। तो जब हम इन सब चक्करों में पड़ रहे थे तो मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है कि भानु ने या अर्पण सर ने, क्योंकि अर्पण जी के तो वो अभिन्न मित्र हैं दरअसल, तो मुझे अर्पण जी या भानु ने किसने कहा कि यार एक बार, अच्छा वो हमारे आदर्श नगर में ही, सबसे अच्छी बात है जहाँ हम रहते हैं, एक ये भी था कि ज़्यादा घूमना नहीं पड़ेगा, ज़्यादा फिरना नहीं पड़ेगा, ज़्यादा प्रयास नहीं करने पड़ेंगे। और गौड़ साहब ने कहा था कि जितना तुम लोग कर सकते हो व्यवस्था करिए, नहीं कर सकते उत, उतनी हम करेंगे। तो आदर्श नगर में उनका घर, तो एक दिन सोचा कि भाई चलो उनसे भी संपर्क कर लेते हैं। और उनसे जब मिले,
Arizona screen recorder 2021126 selected 1938 41 50 record button.
जब बातचीत हुई, और वो जो बात मैं कह रहा हूँ ना डींगे हाँकने वाली, वो अब सारी कहानी यहाँ से शुरू होती है, वो आपको मैं सुनाऊंगा अगले अंक में। आज के लिए इतना ही। Recording club ऐप को इंस्टॉल करें। इस रविवार मैट्रिमोनियल मीट भी करना है शाम चार बजे से, और हमारा ही कार्यक्रम मन की आँखों से, ये सभी कार्यक्रम आप सुन सकते हैं, बदस्तूर जारी हैं। Recording club व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं। इन सब के लिए आप कॉल करें double seven three seven eight six eight six five nine, Monday to Saturday सुबह ग्यारह से शाम छः बजे तक। आज के लिए तो इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और मैसेज में। और ऐप ज़रूर दोस्तों, उस पर बहुत सारी बुक्स आ गई हैं, दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं की काफ़ी बुक्स आ गई हैं। मंथली मैगज़ीन में क्रोनोलॉजी जनवरी 2022 आ गई है, कहानियाँ भी आ गई हैं, तो बहुत कुछ आ गया है उसमें, आप ज़रूर सुनिएगा। धन्यवाद।
Selected. Nine, record button. 1412. Record button.